नमस्कार जी, मैं Sudhakar dwivedi आपका स्वागत करता हूँ। जनरली हमारी गाड़ियों में खासकर इस ठंडी के टाइम पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि गाड़ी सुबह सुबह लेट स्टार्ट होती है या एक दो दिन के लिए रख देते हैं तो काफ़ी टाइम लेती है स्टार्ट करने में। आप कैसे घर पे ही चेक कर सकते हैं गाड़ी में सेल्फ से रिलेटेड कि स्टार्टिंग में सेल्फ लेने पे क्यों प्रॉब्लम आती है, कैसे हम उसे diagnose karenge कि बैटरी है कि स्टार्टर मोटर है कि पंप है कि इंजेक्टर है। बस घर पे ही आप चेक कर सकते हैं। जिनके पास M two D I C R हो स्पेशली देखें, और जिनके पास पावर प्लस या फिर डी आई भी है ना, तो उनको प्राइमरी कैसे diagnose करें। उनके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रहती है कि मेरी बैटरी में प्रॉब्लम है, किस में प्रॉब्लम है। तो इन सारी चीज़ों को आप इकट्ठा देख सकते हैं। मेरे <laughs> गैरेज में गाड़ी ऑलरेडी खड़ी है, मैंने इसे संडे को स्टार्ट किया था, बाहर लेके गया था, काफ़ी काम भी किया हूँ। और आज है सैटरडे और अभी दिन के ग्यारह के करीब हो रहे हैं और टेम्परेचर अप्रॉक्सीमेटली सत्रह अठारह के आसपास है। तो आज हम एक काफ़ी दिन भी हो चुके हैं, गाड़ी में काम भी हो चुका है। तो कोई कहेगा कि आप कल नहीं स्टार्ट किया, परसों स्टार्ट किया, उससे मतलब नहीं, अभी मेरी सात दिन पहले ही स्टार्ट हुई है। तो ऐसे ही हम समझ सकेंगे कि आखिर कहाँ पे प्रॉब्लम आ चुकी है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कल ही मैंने बैटरी लगाई और आज गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही, लेट हो रहा है, तो उसके बारे में हम लोग जानेंगे। अभी ये देखिए मेरी बैटरी जो है अभी वोल्टेज बता रही है twelve point five six five five, मतलब अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी एट्टी के करीब चार्ज है। और कुछ बैटरी के बारे में आप जान जाओ, ये हमारी बैटरी चाहे आप नई ही लगाओ, जब आप फाइव डिग्री के आसपास टेम्परेचर हो जाएगा तो ये करीब चालीस से पचास परसेंट पे आ जाएगी अपने ताकत पे। और जैसे ही जीरो के नीचे जाएगा तो इस बैटरी की ताकत और घट जाएगी, बीस परसेंट के आसपास हो जाती है।
ठंडियों में एक्चुअल में डीजल भी थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, मतलब कंसंट्रेट हो जाता है, और एयर भी कंसंट्रेट रहती है, जाता है, जिसके कारण वो इतना जल्दी उसमें कम्बक्शन नहीं होता, तो वो भी थोड़ा सा लेट होने का कारण है। पर।
तो ऐसा नहीं है कि आपने नई बैटरी लगाई है और आप सोच रहे हो कि नहीं बहुत अच्छा काम करेगी, नहीं, ठंडी में इनमें जो एसिड रिएक्शन होता है वो काफ़ी स्लो हो जाता है, डाउन हो जाता है, तो इतना फास्ट काम नहीं करता। इसीलिए आपने देखा होगा, आपने अब पता नहीं आपने कमेंट अगर पढ़े होंगे तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरी गाड़ी शुरुआत में स्टार्ट नहीं होती, जब मैं बाहर गाड़ी को खड़ी कर देता हूँ, हीटअप हो जाती है तो गाड़ी स्टार्ट होने लगती है। उसका कारण यही है कि जैसे ही बैटरी गर्म हुई वो अपनी पावर पे आ जाती है। कुछ लोगों का ये भी कंसर्न होता है कि एक बार तो शुरुआत में ये धीमे स्टार्ट होती है, पर एक बार सुबह सुबह अगर स्टार्ट हो गई तो फिर तो आप स्टार्ट करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। चार पाँच घंटे में आप स्टार्ट करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, बराबर स्टार्ट। वो कारण यही होता है, जैसे ही आपने स्टार्टिंग दी और आपका अल्टरनेटर स्टार्ट हुआ, वैसे ही केमिकल रिएक्शन बढ़ जाता है, बैटरी अपनी चार्ज होने लगती है। मोबाइल जनरल सा एग्जांपल है, मोबाइल जब आप चार्ज करते हो तो गर्म हो जाता है मोबाइल, वही वाला सिस्टम इसमें भी। कोई चीज़ जब ठंडी हो जाती है, खासकर बैटरी, तो वो उतने पावर से काम नहीं करती। आपने ये जनरली सुना ही होगा कि बैटरी अगर मेरी ये ठंडी बिता देती है तो मैं गर्मी तक खींच ले जाऊंगा, क्योंकि गर्मियों में ऑलरेडी टेम्परेचर रहता है, आराम से गाड़ियाँ स्टार्ट हो जाती। अब ये 12.56 को देखिएगा, अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। जैसे ही मैं स्टार्ट करूंगा तो आपको सिर्फ ये वोल्टेज ड्रॉप को चेक करना है, उसी से आपकी बैटरी की कैपेसिटी पता चलेगी कि वो अच्छी है कि नहीं है। ये देख रहे हैं ये किसकी आवाज़ है, ये अपने मोटर की आवाज़ है। इसीलिए कहा जाता है कि आपको इस गाड़ी को सुबह स्टार्ट, तुरंत स्टार्ट नहीं करना चाहिए। अभी देखिए मैं बता रहा हूँ कि आखिर क्यों तुरंत ही अपनी बोलेरो को क्यों नहीं स्टार्ट करना चाहिए। ये देखिए मोटर चल रहा है, देखिए गैस निकल रही है इससे। ये जब तक ऑफ नहीं हो जाता तब तक आपको स्टार्ट नहीं करना है। अभी आप देखो इसकी वोल्टेज देखो 12.51 के आसपास है। अभी आप जब स्टार्टिंग होगा तो देखना कितनी आती है। वोल्टेज ड्रॉप देखिएगा, साढ़े दस, साढ़े दस आप देख रहे हो। ये काफ़ी अच्छे स्टार्ट हुई है, बहुत जल्दी स्टार्ट हुई है। वैसे generally M two D I C R में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अब देखिए, बंद कर दे ये कर इंजन, ये अभी ये घटेगा, 13.64 है, ये धीरे धीरे घटेगा, धीरे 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 घटेगा, ये 12 पॉइंट कुछ के आसपास आ जाएगा। तो आपके अल्टरनेटर भी सही होना चाहिए, एक बात का ध्यान रखिएगा। आपका अल्टरनेटर अगर सही नहीं होगा, 14 पॉइंट जो वोल्टेज दिखा रहा है, अगर अल्टरनेटर सही नहीं होगा तो बहुत सारे लोगों के साथ यही प्रॉब्लम है कि नहीं के आया था मैं, लगाया हूँ, गाड़ी चलाया हूँ, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। तो अल्टरनेटर भी इस गाड़ी को चार्ज करना चाहिए। और उसका आसान सा तरीका है, बेल्ट के अंदर टीथ होते हैं इसके अंदर, उसको चेक करिए, अगर वो सही हैं तो थोड़ा सा इसको टाइट कर दीजिए, ये अपने आप सही हो जाएगा। अगर आपकी गाड़ी वोल्टेज 9 वोल्टेज से बहुत कम ले रही, मेरी तो बहुत दिन बाद स्टार्ट हुई है, तो भी आप मोटा मोटा मानो 10 वोल्ट्स के आसपास जब गाड़ी स्टार्ट हो तो होना ही होना चाहिए। उससे कम हुआ, साढ़े नौ के आसपास हुआ तो समझ जाओ कि आपकी बैटरी की क्वालिटी बिल्कुल घट गई। साढ़े नौ से तो कम होने ही नहीं चाहिए। तो आपको ये ज़रूर चेक करना है कि साढ़े नौ से ऊपर ही बैटरी का वोल्टेज रहे जब आप सेल्फ लगाएं। अगर नहीं है समझ जाओ कि आपकी बैटरी गई, आपको नया ही रिप्लेस करके लगाना पड़ेगा। अभी आपने बैटरी को देख लिया कि टेन वोल्ट्स नाइन साढ़े साढ़े नौ वोल्ट यानी नाइन पॉइंट फाइव से नीचे नहीं आना चाहिए। ये आपने देख लिया, सही है।
स्टार्टर मोटर आप बीच बीच में सर्विसिंग करा दें। स्टार्टर मोटर से बहुत रेयर केसेस में प्रॉब्लम आती है। ये आपकी अगर डीआई होगी तभी आती है। और सबसे बड़ी बात, अगर डीआई में कहीं इंजन का काम नहीं होगा तो एक सेल्फ में स्टार्ट हो जाती है। और मैं बता दूं, सबसे कम मेंटेनेंस आपकी डीआई में है, क्योंकि वो हल्का सा, एक तो उसका सेल्फ नहीं जाता, तुरंत वो स्टार्ट होती है गाड़ी। और बैटरी भी बहुत कम यूज होती है, सबसे ज़्यादा बैटरी यूज होती है आपकी M two D I C R. Next step, अब आपकी बैटरी सही है, आपने स्टार्टर मोटर भी अभी क्लीन कराया है, साफ़ कराया है, सर्विस कराया है, वो भी सही है। अब हम देखेंगे फ्यूल से। फ्यूल में भी अगर प्रॉब्लम होगी तो आपका प्रॉपर गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी सुबह के टाइम, क्योंकि ऑलरेडी बैटरी डाउन रहती है। तो चलिए आज उसको, अब उसको diagnose करते हैं कि हमारे में फिल्टर में प्रॉब्लम है, पाइप में प्रॉब्लम है, कि टैंक में प्रॉब्लम है, कि हमारा मेन पंप में प्रॉब्लम है। चलिए, मैंने अपना स्कैनर जॉइंट कर दिया है और ये अपना इग्निशन की ऑन है। तो आपको इस पे देखना है लाइव डेटा। लाइव डेटा में आप जाओ कंबाइन, और उसके बाद आपको फ्यूल प्रेशर पे क्लिक करना है। लाइव डेटा आपको देखना, ओके करिए। ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, खैर मैं इसके साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी डालूंगा। आपको ये दिख रहा है सात सौ बार, पाँच सौ बार, कभी-कभी सात सौ, पाँच सौ बार के आसपास आ रहा है। ये अगर आपका तीन सौ बार के नीचे जाता है, तीन सौ बार सॉरी तीन बार के नीचे आ रहा जा रहा है, ये के पी ए है, सौ बार के ब-, हाँ, सौ के पी ए बराबर एक बार। अगर इसके नीचे जा रहा है तो आप समझ जाओ कि आपके या तो पंप में प्रॉब्लम है, या तो आपके फ़िल्टर में प्रॉब्लम है, या फिर वो जो लाइन है वो जो जा रही है उसमें भी प्रॉब्लम है। तो आपको फ़िल्टर भी चेक करना है और साथ में अपनी मोटर भी चेक करना है। आपका जैसे ही मोटर ख़राब होगा तो ये बार्स आपके घट जाएंगे, तीन बार से नीचे होना चाहिए, हो जाएगी। और साथ में आपकी गाड़ी पिकअप भी नहीं लेगी, पहले जितनी स्पीड पे चलती थी उतनी स्पीड पे भी नहीं चलेगी। ऐसे भी आप डिटेक्ट कर सकते हो। अभी मान लीजिए आपका पंप भी सही है, यहाँ पे प्रॉपर कनेक्शन आ रहा है। अभी आपका मेन पंप जो है वो अगर काम नहीं कर रहा है, प्रॉपर दे नहीं रहा है, तो वो आप कैसे टेस्ट करोगे? तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ। अभी आप देखो ये पाँच सौ सात सौ बार के आसपास है ना। अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, ये, ये देखिए, ये अट्ठाईस, छब्बीस सौ, अट्ठाईस सौ, ये दो सौ अस्सी बार से एबव होना चाहिए। अगर ये एबव नहीं है तो इसका मतलब कि आपकी गाड़ी का जो पंप है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, जो मेन पंप है फाइव पंप, वो काम नहीं कर रहा। इसका भी आप ध्यान रखोगे कि आपको ऐसे ही डिटेक्ट लग जाएगा कि दो सौ अस्सी बार के अगर ऊपर गाड़ी बना नहीं रही है तो आपका मेन पंप में प्रॉब्लम है। अब चलिए, आपका पंप भी सही है, आपका फ्यूल पंप भी सही है, आपकी बैटरी भी सही है। अब आप कैसे पता करोगे कि इंजेक्टर में क्या प्रॉब्लम है? तो आइए देखते हैं। अभी हमारी गाड़ी स्टार्ट है। आपको क्या करना है कि सारे इंजेक्टर्स के रिटर्निंग पाइप, ये जो आपको दिख रहे हैं रिटर्निंग पाइप निकाल के देखना है। तो ये और फिर ये देखिए, ये लगभग सेम ही निकल रहे हैं। ऐसे ही आपको चारों के लगाना है। अगर इनमें थोड़ा सा भी अंतर है तो आप ये समझ जाओ कि आपके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है, वो फिर आपको रिपेयर कराने पड़ेंगे। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। ये चारों इंजेक्टर्स को आपको खोलना है, किसी से आपको बैक लिंक्स भी नहीं मिलने चाहिए। कम या ज़्यादा आपको अंतर पता चले, या आप इसी सिचुएशन को आइडल मारें। अगर आपके में ऐसे आइडल पोजीशन पे अगर डीजल निकल रहा है तो मतलब आपकी गाड़ी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई भी अंतर आता है तो आपके इंजेक्टर ख़राब है। उसका थोड़ा सा और अपडेटेड <laughs> तरीका ये है कि आपकी गाड़ी अगर स्टार्ट नहीं हो रही और आप जैसे ही पेट्रोल सुंघाते हो, उसको स्मेल कराते हो, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, तो मतलब आपके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है। कुछ लोगों का कहना है कि एक बार सुंघाने के बाद स्टार्ट हो जाती है और फिर बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, फिर से स्टार्ट होती रहती है। नहीं, तो भी अगर बैक लिंक आ रहा है तो इंजेक्टर को आप करवा दें। इंजेक्टर आपके अच्छे नहीं रहेंगे तो पिकअप भी लो हो जाएगा, गाड़ी स्टार्टिंग भी नहीं लेगी और साथ में आपका एवरेज प्रॉप बहुत ज़्यादा डाउन हो जाएगा। से ये फ़ायदा होगा कि आपके इंजेक्टर प्रॉपर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वो भी आपको पता चल जाएगा। तो ऐसे ही आप पता कर लोगे। बैटरी कितने वोल्ट है अभी मैं आपको दिखाता हूँ। गाड़ी अभी स्टार्ट हुई थी, आ, तो आपको ये 13.05 दिखा रहा है। आप बैटरी आपको कैसे चेक करनी है, जब स्टार्ट करो आप साढ़े नौ वोल्ट के नीचे नहीं जाना चाहिए बैटरी को, मतलब उसमें प्रॉब्लम है। अगर आप सेल्फ ले रहे हो और सेल्फ रुक रुक के स्टार्ट हो रहा है खर खर, तो आपका starter motor, self starter motor problem है, वो भी सही है। पंप आप लाइव स्कैन करो, पंप में अगर तीन बार के नीचे जा रहा है आपका डाउन, तो मतलब आपका पंप में प्रॉब्लम है, वो प्रॉपर सप्लाई नहीं दे पा रहा है, या चाहे फिल्टर चोक हो या आपकी पाइपलाइन चोक हो या फिर टैंक में ही जो जाली लगी रहती है वो चोक हो। अगर ये तीनों चीज़ें सही हैं तो मतलब आपके पंप में फॉल्टी है, तो भी गाड़ी लेट स्टार्ट होगी। उसके बाद आपका मेन एफ आई ये अगर 280 बार के ऊपर नहीं बना रहा है तो मतलब ये भी ख़राब है, जो हमने लाइव में टेस्ट किया है। और फिर उसके बाद आपको इंजेक्टर कैसे चेक करना है मैंने बताया, पहले आपको इसको पेट्रोल सुंघा दो आप, गाड़ी स्टार्ट हो रही है मतलब आपके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है। और अच्छे से जानना है तो बैक आपको देखना पड़ेगा इंजेक्टर का, चारों पिन को आप बैक को खोलिए और देखिए कि सब में बराबर ऑयल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। रेफरेंस के लिए मेरा वीडियो दे ले लीजिए कि इतना ही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ज़्यादा तो नहीं आ रहा है। अगर आपको बैक में किसी भी इंजेक्टर में ऐसा लग रहा है कि नहीं कोई कम दे रहा है कोई ज़्यादा दे रहा है, तो समझ जाओ कि इसमें कोई ना कोई इंजेक्टर फॉल्ट है। ऐसे भी आप चेक कर सकते हो, इससे ज़्यादा फॉल्ट नहीं आता। एक चीज़ और है, जितने भी M two D I C R वाले लोग हैं, कुछ गाड़ियाँ लेट स्टार्ट होती हैं, वो होंगी। मेन पर्पज़ है स्टार्ट होना, समझ रहे हो आप। तो M two D I C R वाली गाड़ियाँ अगर कुछ स्टार्ट होती हैं, लेट स्टार्ट होती हैं, अगर स्टार्ट हो रही हैं तो फिर छोड़ दीजिए। ये सारी चीज़ें अगर चेक कर लीजिए सब सही है तो वो लेट ही स्टार्ट होगी। और एक चीज़, M two D I C R में ग्लो प्लग नहीं है, जिसके कारण गाड़ी और लेट स्टार्ट होती है। ग्लो प्लग होता तो और जल्दी स्टार्ट होती। तो गाड़ी का ध्यान रखिएगा। और अभी तो चौ-, पंद्रह जनवरी है, तो अगर ये फरवरी तक आपकी बैटरी चल जाती है ना तो खींचे रहो आप, फिर उसके बाद अगली ठंडी में चेंज करना। <laughs> अल्टरनेटर ज़रूर चेक करिए, बेल्ट ढीला है तो भी वो चार्ज नहीं करेगा, तो उसका भी ध्यान दीजिएगा कि नई बैटरी लाया आपने, स्टार्ट किया तो स्टार्ट ही नहीं, क्योंकि अल्टरनेटर नहीं स्टार्ट हुआ। वो चेक करना गलत बात है कि आप बैटरी के टाइम ना निकालो आपका चार्ज हो रहा है, नहीं नहीं, प्रॉपर मल्टीमीटर से चेक करिए कितने वोल्टेज आ रहा है। मैंने ऐसे ही अपने अंकल की गाड़ी स्टार्ट की थी, उन्होंने नई बैटरी रिप्लेस कर दी थी, पता चला दूसरी नई वाली भी नहीं काम करी। फिर उन्होंने, मैंने बताया कि उसके तीत ख़त्म हो गए, तो फिर थोड़ा सा टाइट करके अभी भी वही <laughs> चला रहे हैं, उनको बदल देना चाहिए, पर <laughs> हो गया। मिलते हैं आपको किसी और वीडियो।